सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन जिसका नाम है find all duplicates in an array. तो क्वेश्चन काफी सिंपल सा है, हमें एक अरे दिया जाएगा और उस अरे के अंदर हमें ये फाइंड करना है कि कौन-कौन से एलिमेंट्स डुप्लीकेट हैं और जो एलिमेंट्स डुप्लीकेट हैं हमें उन्हें रिटर्न करके प्रिंट करवा देना है। ठीक है, तो मैं एक इनपुट फॉर्मेट दिखाता हूँ एग्जाम्पल में। तो इनपुट में हमें दिया गया है कुछ ऐसा अरे जिसके अंदर हमें दिख रहा है four three two seven eight two three one. ठीक है, तो इसके अंदर थ्री और टू रिपीट हुआ है, तो हमें टू और थ्री को यहाँ पर प्रिंट करा देना है, बस इतना सा करना है हमें। ठीक है, तो चलते हैं हम बोर्ड की तरफ और समझते हैं कि इसको किस तरीके से हम अप्रोच कर सकते हैं। तो पहले ना एक ब्रूट फोर्स अप्रोच मेरे दिमाग में आ रही है, अब तो एक काम करते हैं, पहले तो इस अरे को बना लेते हैं। Four three two seven eight two three one. ठीक है, तो ये तो हमने पहले अरे को बना लिया। अब हम क्या करते हैं, इस अरे के अंदर हमें जो काम करना है उसे हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए एक ब्रूट फोर्स अप्रोच अगर मेरे दिमाग में आए तो अगर हम इस अरे के अंदर ट्रैवर्स करते हुए जाएं और हर एक एलिमेंट पे अपना आई रख लें, मान लेते हैं कि मैं अपना आई आई यहाँ पे रख लेता हूँ या फिर मैं अपना पॉइंटर यहाँ बना लेता हूँ और फिर मैं हर एक एलिमेंट को सारे एलिमेंट के साथ कंपेयर कर लूँ। अगर ये एलिमेंट मुझे वापस कहीं पे मिलता है तो मैं उस एलिमेंट को स्टोर कर लूँगा। ठीक है, तो अगर मैं ऐसे करके जाऊँगा तो इस एलिमेंट के लिए हर बार ये सारे एलिमेंट्स चेक होंगे, उसके बाद इस एलिमेंट के लिए ये सारे एलिमेंट्स चेक होंगे। ठीक है, तो ऐसे ही हर एक एलिमेंट के लिए सारे एलिमेंट्स ट्रेवर्स होंगे। ठीक है, तो इसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी आएगी वो आएगी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा होती है कॉम्प्लेक्सिटी, तो ये एक ऑप्टिमाइज्ड अप्रोच तो हम नहीं कह सकते। ठीक है, अब एक काम करते हैं, मैं पहले इसको एक अरे में कन्वर्ट कर लेता हूँ ताकि ये अरे जैसा लगने लगे। अगर हम इससे ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन पे जाएं तो इससे ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन पे हम देखते हैं कि क्या हमारे पास में और कोई तरीका है। हाँ, हमारे पास एक और तरीका है। अगर हम एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं एक पॉइंटर रख लेता हूँ या फिर मैं इसे यहाँ पे रख लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर आकर के मैं हर बार ये चेक करूँ कि मेरा आई क्या मेरे आई माइनस वन के बराबर है, यानी कि मतलब जो अरे ऑफ आई है वो मेरे array of I minus one के अगर बराबर हुआ तो इसका मतलब क्या होगा, अरे ऑफ आई मेरा array of I minus one के बराबर हुआ तो इसका मतलब ये होगा कि वो वाला नंबर डुप्लीकेट है और हम उस वाले नंबर को स्टोर कर लेंगे, जैसे कि टू और थ्री। ठीक है, पर इस अप्रोच के अंदर भी ऑर्डर ऑफ लॉग एन लग जाएगा टाइम हमारा कॉम्प्लेक्सिटी। ठीक है, अब बेसिकली हमको क्वेश्चन में तो क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन में हमें ये दिया गया है कि हमें एक्स्ट्रा स्पेस नहीं यूज़ करना है, कांस्टेंट स्पेस ही यूज़ करना है और ऑर्डर ऑफ एन के अंदर खत्म करना है। ठीक है, तो ऑर्डर ऑफ एन वाली अप्रोच भी एक बार देख लेते हैं। चलो, ऑर्डर ऑफ एन वाली अप्रोच ना ऑप्टिमाइज्ड अप्रोच है, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ एन वाली अप्रोच के लिए हम पहले यहाँ पे इंडेक्सेस लिख लेते हैं, 0 1 2 3 4 और 5 6 7, ठीक है। तो ये तो हमने इंडेक्सेस लिख लिए। अब हमें इसे ऑर्डर ऑफ एन में कंप्लीट करना है, तो एक काम करते हैं, क्या हम ये कर सकते हैं कि हम सबके इंडेक्सेस निकाल लें, ठीक है। अब इंडेक्स कैसे निकालें, इंडेक्स लिख लिया, इंडेक्स निकाले कैसे? अगर मैं हर एलिमेंट पे जाऊं और उसमें से माइनस वन कर दूं तो क्या मुझे इन पूरे अरे में से, इस पूरे अरे के अंदर से एक जगह या फिर एक पोजीशन मिल जाएगी? अब मैं इसका मतलब क्या कहना चाहता हूं, अगर मान लो मेरे पास 4 है और अगर मैं इसमें से माइनस वन कर देता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा मुझे 3। तो क्या मेरे पास इस पूरे अरे में 3 इंडेक्स है? हाँ, मेरे पास 3 इंडेक्स है। तो क्या फिर मैं जाकर के अगर उस 3 इंडेक्स पे कुछ मार्क कर दूं कि हाँ भैया मेरे पास थर्ड, थर्ड इंडेक्स एक बार है, मतलब थर्ड इंडेक्स वाली वैल्यू है मेरे पास में, ठीक है। तो अगर मैं उसको जाकर के मार्क कर दूं तो क्या ये हमें किसी तरीके से बेनिफिट दे सकता है कि अगर मैं किसी चीज को दो बार मार्क कर रहा हूं तो वो एलिमेंट दो बार आ रहा है, और अगर मैं हर एक एलिमेंट को सिर्फ एक ही बार मार्क कर रहा हूं तो इसका मतलब हमारा वो एलिमेंट एक ही बार आया है, ठीक है। तो बेसिकली करना कुछ नहीं है, एक्चुअली है क्या कि हमें यहाँ से 1 से 8 तक के ही एलिमेंट मिले हैं और हमारा जो अरे है ना वो भी हमें कुछ ऐसा ही मिलेगा, <coughs> एक्सक्यूज मी, तो हमारा जो अरे है वो भी हमको कुछ ऐसा ही मिलेगा जिसमें हमारे number of indexes is equals to और जो हाईएस्ट नंबर ऑफ वैल्यू है अरे की वो भी हमें वैसे ही मिलेगी, ठीक है। तो बेसिकली ना हम क्या कर सकते हैं कि हम एक चीज़ ये कर सकते हैं, हम जाते हैं इंडेक्स निकालते हैं और इंडेक्स पे जाकर के हम ये वाले एलिमेंट वैल्यू को उठाते हैं। चलो ये वाली वैल्यू उठाई 4, इसमें से एक माइनस कर दिया, हमारे पास वैल्यू आ गई 3, ठीक है। अब हम जाएंगे थर्ड इंडेक्स पे। थर्ड इंडेक्स कहाँ है, ये रहा। थर्ड इंडेक्स पे जाकर के ना कुछ निशानी लगा देते हैं और वो निशानी अपन लगाते हैं, माइनस कर देते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, इस एलिमेंट को उठाएंगे, यानी कि इस वाली वैल्यू को उठाएंगे और इसे माइनस सेवन कर देते हैं, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि माइनस सेवन क्यों करा, तो क्योंकि आखिर में ना जब ये सारे एलिमेंट्स माइनस हो जाएंगे तो मुझे सिर्फ ये देखना होगा कि कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो माइनस नहीं है और वही एलिमेंट मेरा आंसर होगा, ठीक है। तो समझो जरा चीज़ को, हमें बस माइनस और पॉजिटिव पता लगाना है। माइनस सारे हो जाएंगे, बचेगा सिर्फ पॉजिटिव। कैसे हो जाएंगे माइनस देख लेते हैं अभी आगे, और आगे हम ट्राई रन करेंगे तो आपको समझ में आएगा। अभी तो सिर्फ एक एलिमेंट ढूंढा है। अगले वैल्यू पर आए, अगला वैल्यू है थ्री, थ्री माइनस वन करा तो इंडेक्स आया 2। अब हम जाएंगे 2 इंडेक्स पे, क्या है 2 इंडेक्स, ये रहा। 2 इंडेक्स पे जाकर के क्या करना था, माइनस टू कर देना था, कर दिया माइनस टू, ठीक है भैया। कहाँ गए, अगली वैल्यू पे आए, अगली वैल्यू पे आकर के क्या देखा, टू है, टू की टू का इंडेक्स हो जाएगा वन, वन वाले इंडेक्स पे गए, यहाँ पे, यहाँ पर आकर के देखा तो माइनस थ्री कर दिया, बिल्कुल सही। अगले पे आए सेवन है, अब यहाँ पे ऑलरेडी माइनस सेवन लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ भी ऑलरेडी माइनस टू था, पर हम क्या करेंगे, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू से माइनस वन करेंगे, ठीक है। हर बार जब भी हम इंडेक्स निकालेंगे तो हम अरे की एब्सोल्यूट वैल्यू के साथ माइनस वन करेंगे, ठीक है। एब्सोल्यूट वैल्यू क्यों, कभी वहां पे ऑलरेडी माइनस वन हुआ तो वो माइनस वन के साथ में तो हमारा गलत ही आंसर आ जाएगा, ठीक है, तो हमको वो नहीं चाहिए, इसलिए हम हर बार एब्सोल्यूट वैल्यू के साथ करेंगे। तो माइनस सेवन की एब्सोल्यूट वैल्यू सेवन होगी और उसमें माइनस वन कर लेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, सिक्स आएगी। तो सिक्स इंडेक्स पे जाएंगे, ये रहा सिक्स इंडेक्स, बहुत बढ़िया। सिक्स इंडेक्स पे जाकर के क्या किया, थ्री को उठा करके माइनस थ्री कर दिया। अब थ्री की वैल्यू देखी हमने तो यार एक्चुअली हो क्या रहा है कि यहाँ पड़ा तो थ्री है, तो बेसिकली क्या करना था, यहाँ पर भी आकर के सिंपल से माइनस थ्री ही कर दो, ठीक है। अभी हम कुछ चेंज नहीं कर रहे, मैं बताऊंगा क्यों चेंज नहीं कर रहे, आगे आपको समझ में आएगा कि हम क्यों चेंज नहीं कर रहे। ये क्या लग गया, सिक्स हो गया, ठीक है। अगली पे आए, एट माइनस वन करा तो सेवन आ गई। सेवन्थ इंडेक्स पे जाकर के क्या कर दिया, वैल्यू माइनस वन कर दी, बिल्कुल सही। सेवन्थ इंडेक्स पे आके माइनस वन कर दी, वापस आए टू के लिए हमने माइनस वन करा तो वन आ गया। अब वन पे गए, अब ये देखना बहुत ही क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है। यहाँ से मिस मत करना, यहाँ से एकदम आपका कॉन्सेंट्रेशन लेवल चाहिए मुझे पूरा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा नीचे शिफ्ट कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा और अच्छे समझ में आए। वन पे है, वन वाले इंडेक्स पे गए, वन वाला इंडेक्स है ये रहा, ठीक है। अब यहाँ आकर के हमने देखा कि यार यहाँ तो ऑलरेडी नेगेटिव वैल्यू है, ठीक है, ऑलरेडी नेगेटिव वैल्यू पड़ी है, ठीक है। तो क्या करेंगे यार इस बार ना, जब वापस से वन इंडेक्स आया ना तो इस बार हो गई दिक्कत। अब दिक्कत क्या हुई है कि भैया हम जब यहाँ पे जाकर के हमने देखा तो हम क्वेश्चन पे जाके देखते हैं, क्वेश्चन पे ना हमें दिया गया था कि हमें वैल्यू जो कि रेंज जो है वो वन से एन ही मिलेगी, ठीक है। अब जब वैल्यू की रेंज वन से एन तक है तो भैया नेगेटिव एलिमेंट कैसे पड़ा है यहाँ पे? अब नेगेटिव एलिमेंट पड़ा है, इसका मतलब इसके साथ पहले छेड़छाड़ हो रखी है, इसका मतलब इसे पहले भी एक्सेस किया गया है, इसका मतलब यह तो डुप्लीकेसी पकड़ी गई, ठीक है। यहाँ आकर के देखा तो जैसे ही पता चला कि यार यहाँ तो डुप्लीकेसी पकड़ी गई है, इसको उठा करके एक रिजल्ट बना लिया और उसमें स्टोर कर लिया इसके एब्सोल्यूट वैल्यू को, ठीक है। बस इतना ही करना था। अब आगे बढ़ते हैं, चलो थ्री से गए, थ्री पे आकर के माइनस वन करा तो टू, अब वापस से क्रिटिकल टाइम है, टू सेकंड इंडेक्स पे गए, मतलब यहाँ पे आए और यहाँ आकर के देखा यहाँ भी ऑलरेडी नेगेटिव वैल्यू है, आ गई भैया, ये भी रिजल्ट में स्टोर कर दिया इसको भी, ठीक है। अगले पे गए वन, वन के आगे तो जीरो है, जीरो पे जाकर के फोर, तो फोर को तो माइनस फोर कर दिया, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सी चीज़ थी, बहुत ही सिंपल सा था काम, कुछ भी नहीं करना था। सबसे पहले जाइए और इंडेक्स निकाल लो, इंडेक्स निकाल के क्या करोगे, इंडेक्स कैसे निकालोगे? सबसे पहली बात तो वैल्यू के साथ में माइनस वन कर दो, ठीक है। और वैल्यू क्या होगी, वैल्यू एब्सोल्यूट वैल्यू होनी चाहिए, एब्सोल्यूट वैल्यू इसकी, ठीक है। अगर वो ऑलरेडी माइनस वन हो, माइनस में हो तो उसको माइनस कर दो, ठीक है। लेकिन जब आप उस वैल्यू के ऊपर माइनस करने जाओ तब ये चेक कर लो कि भैया क्या वो ऑलरेडी जीरो से छोटा तो नहीं है। अगर वो सच में नहीं, उल्टा लगा दिया साइन, जीरो से छोटा है, अगर सच में वो जीरो से छोटा है तो इसका मतलब तो माइनस में है, तो इसका मतलब तो उसे ज़रूरत है और इसका मतलब वो है रिजल्ट वाला आंसर, मतलब वो डुप्लीकेसी पकड़ी गई, ठीक है। तो एक काम करते हैं, आपको समझ तो आ ही गया होगा, बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, नहीं समझ में आया थोड़ा सा वीडियो वापस पीछे जा करके देखिए। अब जा करके हम इसका कोड करते हैं, तो कोड करेंगे तो चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो चलते हैं वेबसाइट की ओर और स्क्रीन को बड़ा कर लेते हैं, आगे जा करके दिक्कत नहीं होगी। आए हम, हमें एक फंक्शन बना मिला है, वेक्टर पास कर रहे हैं जिसमें हम वेक्टर रिटर्न कर रहे हैं, जिसमें दुप्लीकेट्स, फाइंड दुप्लीकेट्स नाम का, जिसके अंदर हमें वेक्टर मिल भी रहा है एक नम्स नाम का, लेकिन हमें तो अपना फाइनल आंसर एक अलग से वेक्टर में स्टोर करना है। तो मैं अलग से वेक्टर के अंदर स्टोर करने के लिए एक यहाँ लिख देता हूँ क्रिएट आंसर वेक्टर, ठीक है। क्रिएट आंसर वेक्टर करा, वेक्टर इंट आंसर बना लेते हैं, ठीक है। इतना हो गया, नया वेक्टर बना लिया। अब पूरे अरे को ट्रेवर्स करने की जिम्मेदारी है, तो ट्रेवर्स दी अरे, ठीक है। जब अरे को ट्रेवर्स करेंगे तभी तो कुछ काम होगा। अरे को ट्रेवर्स करा, जीरो से लेकर के कहाँ तक करेंगे अरे को ट्रेवर्स, हम हमारे नम्स के साइज तक, मतलब नम्स अरे जो है उसका साइज तक कर लेंगे और इसके अंदर एक इंक्रीमेंट भी कर देंगे हर बार, ठीक है। लूप के अंदर आ गए, लूप के अंदर आकर के फाइंड इंडेक्स लिख लेते हैं। तो इंडेक्स सबसे पहले फाइंड कर लेते हैं, एक इंट इंडेक्स बना लेते हैं और इंट इंडेक्स के अंदर क्या करेंगे हम, एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ किसकी, नम्स आई, अगर वो ऑलरेडी माइनस हुआ तो ठीक है, तो उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू में माइनस वन कर देंगे, ठीक है। बाहर माइनस वन करेंगे, अंदर नहीं करेंगे, अंदर करेंगे तो हो सकता है वो माइनस हो ऑलरेडी और वो माइनस वन होकर के कुछ और ही वैल्यू हो जाए, लेकिन हमको तो पहले उसको एब्सोल्यूट बनाओ फिर माइनस वन करो, ठीक है। हो गया, इतना हो गया। इसके बाद में find the value at which, क्या फाइंड द वैल्यू लिख लेते हैं, आप लोग समझदार हैं तो समझ जाएंगे। इंटीजर वैल्यू लेंगे, उसके अंदर हमारा इंडेक्स वाला वैल्यू डाल देंगे, ठीक है। इंडेक्स पे यानी कि हमारा जो इंडेक्स निकला, यानी कि माइनस होने के बाद जो निकली है वैल्यू, यानी कि जैसे माइनस होने के बाद यहाँ पे हमें टू मिला था, तो हम जाएंगे और इस वाले पे जाएंगे नम्स के टू पे, ठीक है। नम्स के टू पे जाकर के क्या करेंगे, उस वाले को एक वैल्यू में डाल देंगे, यानी कि इस टू को एक वैल्यू में स्टोर कर लिया मैंने, इस टू को एक वैल्यू में स्टोर कर लिया। तो अब मुझे जो भी खेल करना है इस टू के साथ ही करना है, ठीक है। अंदर आएंगे, चेक कर ले, check that if it is already negative और नॉट, ठीक है। तो क्या करेंगे, कैसे चेक करेंगे, वैल्यू अगर छोटा है मेरे जीरो से इसका मतलब वो नेगेटिव है, और नहीं है तो इसका मतलब वो पॉजिटिव है। और अगर पॉजिटिव है तब तो हम उसको माइनस कर देंगे, मतलब उसकी वैल्यू को माइनस बना देंगे। और अगर नेगेटिव है तो फिर तो इसका मतलब हमें अपना आंसर मिल गया है, तो उसको उठाएंगे और हमारे वेक्टर में डाल देंगे। कौन से वाले वेक्टर में, जो आंसर वेक्टर बनाया था ना हमने। लेकिन हमें उसकी ओरिजिनल वैल्यू चाहिए, ठीक है, हमें तो ओरिजिनल वैल्यू चाहिए, तो हम इंडेक्स वाला उठाएंगे, इंडेक्स प्लस वन कर देंगे क्योंकि वही उसकी वैल्यू है, ठीक है। इंडेक्स को उठा करके उसमें प्लस वन कर देंगे और वही उसकी वैल्यू है। एल्स पे गए, अब अगर वो माइनस नहीं है यानी कि वो पॉजिटिव है, और अगर वो पॉजिटिव है तो हमें क्या करना है, हमें उसको नेगेटिव में कन्वर्ट करना है। तो हम भैया उसी पे जाएंगे, इंडेक्स उठाएंगे और उसे मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो किसी भी नंबर को अगर माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो उसका आंसर माइनस हो जाएगा। जैसे five into minus one, so five minus five into minus one होता है माइनस फाइव, ठीक है। तो बस उसी का हमने निकाल लिया है तरीका। यहाँ अगर आपको चाहिए तो मैं लिख भी सकता हूँ, if it is not touched yet, ठीक है। अगर हमने उसको टच नहीं किया तो इस बार टच कर देते हैं, अगर टच किया तो ऑब्वियसली उसकी वैल्यू नेगेटिव में ही होगी, ठीक है। तो ये मैंने कोड लिख दिया है। इतना कोड लिखने के बाद में हमें रिटर्न भी तो कराने हैं, क्या क्या वैल्यू रिटर्न करानी है, वेक्टर रिटर्न करवाना है। तो वेक्टर का नाम था हमारा आंसर, जिसके अंदर हमने हमारे इंडेक्स प्लस वन की वैल्यू डाल दी, यानी कि हमारे वो वाले वैल्यू के वो वाली वैल्यू डाल दी जो हमें मिल रही थी, यानी कि जो हमें डुप्लीकेसी मिल रही थी। अब चलते हैं, रन करते हैं इस कोड को, ज़रा देखते हैं कि ये चलता है या नहीं। तो वैसे चलने की उम्मीद तो पूरी पूरी है, हो सकता है कुछ कंपाइलेशन एरर आ जाए तो हम सॉल्व कर लेंगे। तो वेट कर रहे हैं हम इसका कि ये रन करे, ठीक है। तो ये एक्सेप्ट हो चुका है। अब इसको सबमिट करके देख लेते हैं कि क्या सारे टेस्ट केस पास हो रहे हैं और हमें करेक्ट आंसर मिल रहा है। अगर करेक्ट आंसर मिल रहा है तब तो बहुत ही बढ़िया है, और अगर कोई टेस्ट केस फेल हो रहा है तो शायद हम कोई टेस्ट केस ध्यान में रखना भूल गए, ठीक है। तो सारे करेक्ट आंसर मिल गया, इसका मतलब बिल्कुल सही है हमारा कोड। और आशा करता हूँ कि आपको भी समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नहीं समझ में आया तो पीछे जाकर के एक बार वीडियो वापस से देखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्वेश्चन बहुत ही आसान सा है अगर एक एक लाइन को समझोगे, क्योंकि कोड के ऊपर भी मैंने एक एक कमेंट्स लिख रखे हैं, ठीक है। अगर आपको एक्सप्लेनेशन में दिक्कत होती है तो एक्सप्लेनेशन में सिर्फ समझिए, और कोड के ऊपर भी मैं कमेंट्स लिखे हैं उसको पढ़ करके आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है।
कि हम हर लाइन में क्या कर रहे हैं। ठीक है, कोड छोटा सा है, एक्सप्लेनेशन भी छोटा सा ही है और क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी सा ही है, इतना मुश्किल है नहीं। ऑप्टिमाइज्ड अप्रोच का बस आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, अगर आपके कोई फीडबैक है, सुझाव है हमारे लिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उसे पिन कीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।